मुलिटे में तमाम बड़ी खबरों पर अज़र डालेगी चाहे वो सियासी हल चल हो या आप से जुड़ी हुई खबर हो सबसे पहले बात जांजगी चापा की जहां जहरीली शुराब से तीन लोगों की मौत के मामले से जुड़ी ही अपडेट है गाव का किराना दुकान संचाला गिरफ्तार कर लिया गया है अवैश शुराब बेच रहे युगा को गिरफ्तार किया गया है आपको बता दे किराना दुकान से इस अवैज शराब की विक्री की जा रही थी तो पुलिस ने गाव के किसान दुकान को अभी सील कर दिया है बड़ी ख़बर आपको बता दे जानकी चापा में जहरी शराब पीने से तीन लोगों की जान चली गई थी जिसके बाद ये एक्शन लिया गया है गाव का जो किराना दुकान संचाला के इसकी गिरफतारी की गई है क्योंकि देखिए जो किराना दुकान संचाला के वो अपन के बाद तीन लोगों की मृत्य हुई है उनको नवागार अस्पताल में लाया गया था डॉक्टर और अम्रत घोशित किया गया है उनका पंचनामा करके पोस्ट माटम की करवाई की जा रही है और पोस्ट माटम के उपरांत एनलिसिस पर क्लियर हो पाएगा कि किन कारणों से मृत्य हुई है और पुलिस की टीम अस्पताल में भी है डॉक्टर की टीम भी पहुँच गई है एफसल की टीम भी गराम रोगदा पहुच गई है और वहां पे सभी अधिकारी मौके पे गया हुए है और आगे परिक्षन के उपरांती उसमें प्लियर हो पाएगा इदर जांजगी चापा के नवागड में शराब पीने से तीन लोगों की मौत की बाद नेता प्रतिपक्ष नरायर चंदेल नवागड सामुदाइक स्वास्त केंद्र पहुचे और उन्हें सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा इस उबे में दो हजार करोण का शराब घुट में हैं वहाँ पर तीन नौजवानों की नकली सराब से अवैस सराब से मौत हो गई है यह बहुत दुरभागे पुन घटना है बहुत ही दुखत घटना है कि 36 गड में जबसे कांग्रेस की सरकार बनी है जबसे भूपेज बगेल जी मुख्यमंत्री बने नकली सराब का अव ततकाल इसी वक्त जो तीन लोगों की मौत हुई है तीनों को पचास-पचास लाग रुपे की रासी की मौजवा देने की घोषणा ततकाल वो करें नकली सराब कच्ची सराब जो अलग काउंटर कांग्रेस के लिए भूपेद बगेल के लिए 800 सराब दुकानों में रखा जाता था उस काउंटर में नकली सराब बेचे जाते थे और नकली सराब से हम लोगों ने जैसे कहा कि लोगों के स्वास्त और जीवन से खिडवाल करने का काम ये सरकार नकली सराब बेच कर रही है और ये जो तीन मौटे हुई है इसका कोई जुम्मेदार है तो भूपेद बगेल की सरकार है कांग्रेस की सरकार है जो घोटाला करने के लिए वसूली के लिए पैसे के लिए इस प्रकार से नकली सराब छत्तिर गड़ में बेच कर लोगों की जान ले रही है खबर अगली भी जानदगी चापा से ही जाशराब की बड़ी खेपर बुल्डोजर चला है 10703 पर लीटर शुराब को नस्ट किया गया है अब पास साल से इस शराब को जब्त करके रखा गया था कलेक्टर ने टीम बनाकर इस शराब को नस्ट करवाया है बड़ी खबर जानदगी चापा से आपको बता दे शराब की बड़ी खेपर बुल्डोजर चला है बड़ी कारवाय आज की गई है 10703 पर लीटर शुराब को नस्ट किया गया है अब बताया जारा है कि पास साल से ये 10703 पर लीटर शुराब रखी हुई थी